बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट Aamir Khan न केवल रोल के लिए अपने डेडिकेशन के लिए जाने जाते हैं, बल्कि अपने करियर के शुरुआती दौर में वे अपने प्रैंक्स के लिए भी मशहूर थे। वे अपनी फिल्म की हीरोइन के हाथों पर थूक दिया करते थे, जिसके चलते उन्हें अपनी एक्ट्रेसेस से कई तरह की प्रतिक्रियाएं मिलती थीं। आमिर ने फिल्म इश्क के दौरान Juhi Chawla से कहा था कि वे एस्ट्रोलॉजी जानते हैं और वे जूही का हाथ देखने लगे। एक्ट्रेस के ऐसा करते ही आमिर उनके हाथ पर थूक कर भाग गए। फिल्म के क्रू के सामने जब जूही के साथ ऐसा हुआ तो उन्हें इस बात का बेहद बुरा लगा। जूही इतनी नाराज हुई कि वे अगले दिन शूट पर भी नहीं आई। जूही की नाराजगी को लेकर आमिर भी बेहद गुस्सा हो गए। दोनों के बीच कई साल तक बातचीत नहीं हुई। हालांकि कुछ साल के बाद आमिर और जूही के बीच पैचअप हो गया था। आमिर ने इसके अलावा फिल्म दिल में Madhuri Dixit के साथ काम किया था। फिल्म के गाने खंबे जैसे खड़ी हैं की शूटिंग चल रही थी। आमिर ने माधुरी को बताया कि वह लोगों का हाथ देखने में बड़े माहिर हैं। यह सुनते ही माधुरी बड़ी उत्साहित हो गई और उन्होंने अपना हाथ आमिर की तरफ यह कहते हुए बढ़ाया कि वह उनका हाथ देखकर उनके भविष्य के बारे में बताएं। इस पर आमिर ने पहले तो उनके हाथ की ओर देखा और एक बार फिर अपनी हरकत दोहराई। इसके बाद माधुरी भी हॉकी लेकर आमिर को मारने के लिए दौड़ पड़ी थी। अठारहवें मुंबई फिल्म फेस्टिवल में जो जीता वही सिकंदर के रीयूनियन पर आमिर की इस आदत के बारे में चर्चा हुई थी। उस दौरान फराह खान ने बताया था, आमिर शुरुआत में अपनी फिल्म की अभिनेत्रियों के हाथ पर थूक दिया करते थे। वो कहते थे कि लाओ मैं तुम्हारा हाथ पढ़ता हूँ, और सेट पर मौजूद अभिनेत्री हाथ आगे करती थी, वे उनके हाथ पर थूक देते थे। तब आमिर ने हंसते हुए कहा था, मैंने जिस हीरोइन के हाथ पर थूका है वो नंबर वन बन गई है।